फॉरवर्ड टिल्टिंग और बैकवर्ड टिल्टिंग समझने के बाद हम आते हैं उन दो पॉइंट्स पर जिनसे बहुत सारे एमसीक्यूज बन सकते हैं। वो है जी लंबर लॉर्डोसिस और थोरेसिक काइफोसिस के बारे में कि फॉरवर्ड टिल्टिंग में और बैकवर्ड टिल्टिंग में इनके लॉर्डोसिस काइफोसिस पे क्या फ़र्क पड़ता है। जब भी फॉरवर्ड टिल्टिंग होती है, एंटीरियर टिल्ट होता है पेल्विस का, तो जो लंबर लॉर्डोसिस है वो इंक्रीज़ हो जाती है, ठीक है। थोरेसिक काइफोसिस भी इंक्रीज़ हो जाती है। आप बेहतर यही होगा कि ना ये ऐसी आप पोजीशन ना बनाओ, खुद पे इमेजिन करो कुछ इस तरह से कि एंटीरियर पोस्टीरियर टिल्ट, जो एंटीरियर सुपीरियर आइलिक स्पाइन है फॉरवर्ड एंटीरियर और इंफीरियर मूव हो और बैक ऑफ द पेल्विस जो है वो राइज हो, ठीक है। आप खुद भी देखोगे कि जो लंबर है वो वैसे भी कर्व्ड पोजीशन में होता है, ठीक है। ये मतलब उसकी थोरेसिक पोजीशन होती है, सॉरी लॉर्डोसिस में होता है ना, ठीक है, उसकी रेस्टिंग पोजीशन भी लॉर्डोसिस पोजीशन ही है। ये लॉर्डोसिस पोजीशन जो है वो इंक्रीज हो जाती है, ठीक है, मतलब मजीद लॉर्डोसिस में आ जाता है ये लंबर, सही हो गया। और थोरेसिक काइफोसिस भी इंक्रीज हो जाता है। और अगर पोस्टीरियर टिल्ट में अगर हम देखें तो पोस्टीरियर टिल्ट में या बैकवर्ड टिल्टिंग में यही लंबर लॉर्डोसिस जो है वो डिक्रीज हो जाती है, ठीक है, जो उसकी कर्व्ड पोजीशन है वो इतनी ज़्यादा नहीं रहती है। तो ये दो पॉइंट्स भी एमसीक्यूज़ के हवाले से याद कर लेना है आपने। फिर जो नेक्स्ट है वो आ जाते हैं lateral tilting of the pelvis. Lateral tilting of the pelvis जो है ना वो कदरे आसान है एंटीरियर पोस्टीरियर से अगर हम देखें तो pelvis tilted on laterally on the femoral head. अब ये हम सारा जो हम पढ़ रहे हैं वो फीमर के ऊपर ही पोजीशन पढ़ रहे हैं ना। हमने कहा था पेल्विस जो है वो फीमर के ऊपर है और फीमोरल हेड के ऊपर उसकी इस तरह से मूवमेंट होती है कि वो आगे जाती है पीछे जाती है एंटीरियर पोस्टीरियर। अब लेटरल भी वो फीमोरल हेड के ऊपर ही मूव करेगा। कैसे कि when the femur on which the pelvis is tilted, मतलब जिस साइड की फीमर पर पेल्विस जो है वो टिल्ट हो रहा है, एक साइड की फीमर लेट सपोज जो है वो फिक्स्ड है, लाइक like इस तरह से अगर अगर आप खड़े हुए हो, एक टांग पे अगर आप खड़े हुए हो तो ये जो पेल्विस है वो एक साइड पर है, ठीक है, मतलब एक एक जो आपकी सपोर्टिंग लेग है ना वो एक ही है, दूसरी लेग तो फ्री टू मूव है ना। तो अब जो पेल्विस टिल्ट होगा एंड uh, किसके ऊपर होगा, इस साइड पे सपोर्टिंग लेग के ऊपर। अच्छा, इसमें भी यही है कि आपके मसल्स जो हैं वो स्ट्रॉन्ग होने चाहिए अगर, और वो भी मसल्स कौन से, abductors of the hip. Abductors of the hip कौन से होते हैं, primary abductors of the hip जो हैं वो आ जाते हैं, जैसे ग्लूटियस मीडियस है, ग्लूटियस मिनिमस है और टेंसर फेशिया, ठीक है। इसी तरह से सेकेंडरी एबडक्टर्स भी हैं जिसमें ग्लूटियस मैक्सिमम आ जाता है, सार्टोरियस आ जाता है, तो वो एबडक्टर्स हैं। ये स्ट्रॉन्ग होने चाहिए। अगर ये मसल स्ट्रॉन्ग नहीं होंगे तो उससे दूसरा ऑपोजिट क्या होगा, जिस तरह से उन्होंने ये बताई हुई ना, वैसे तो पोजीशन ये है कि पेल्विस को इस तरफ जाना चाहिए, ठीक है, सपोर्टेड लेग के ऊपर आ जाना चाहिए। हम बड़ी डायग्राम से देख लेते हैं। पेल्विस को कहाँ जाना चाहिए, सपोर्टेड लेग के ऊपर जाना चाहिए, ठीक है, होना तो कुछ इस तरह से चाहिए, ठीक है। ये हमारे पास होगा normal lateral pelvic tilt. But अगर कोई ऐसा केस है जिसमें हमारे जो एबडक्टर्स हैं वो वीक हैं, ये मसल्स वीक हैं, ये कॉन्ट्रैक्ट नहीं हो पाएंगे, ये इनएफिशिएंट हैं, तो क्या होगा कि पेल्विस ड्रॉप करेगी टूवर्ड्स the unsupported side, ठीक है, क्योंकि इसमें इस टांग में इतनी ताकत ही नहीं है कि पेल्विस इस साइड पे हो और ये जो है ना इसको सपोर्ट कर सके, ठीक है, ये मसल्स हैं ही वीक, इतने इनएफिशिएंट हैं, तो जो पेल्विस की जो पोजीशन थी ये वाली, ये जो थी, ये तो थी नॉर्मल, ठीक है, इस साइड पे वो ड्रॉप कर रही थी, लेकिन अब इस साइड पे ड्रॉप करना स्टार्ट हो जाएगी, क्योंकि एक तो ग्रेविटी की तो फोर्स है ही है ना, ग्रेविटी की फोर्स, और दूसरा ये मसल्स भी वीक हैं, तो ये अनसपोर्टेड साइड पे हो जाएगा, ठीक है। तो ये जो है ये हमारे पास आ जाता है lateral pelvic tilt, ठीक है। इसमें ऑलमोस्ट सारी बातें जो हैं वो कवर हो गई हैं। क्या है कि पेल्विस is tilted laterally, किस तरह से, ताकि centre of gravity over the base आए और बैलेंस मेंटेन रहे, ठीक है। और दूसरी बात जो हमने की है वो ये है कि contraction of the abductors of the hip होती है, ठीक है। हिप के जो एबडक्टर्स हैं वो कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, इसको सपोर्ट करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट में उन्होंने बताया हुआ है ट्रंक में ना कि when this occur, lumbar के जो साइड फ्लेक्सर्स हैं, साइड फ्लेक्सर्स हैं, अगर आप इस देखते हो ना कि अगर ये हम देख रहे हैं फ्रंट साइड पे और पेल्विस ने अब जाना है इस तरफ, ठीक है, इस तरफ जाना है, तो लंबर के जो साइड फ्लेक्सर्स हैं वो क्या करेंगे, वो कॉन्ट्रैक्ट करेंगे ताकि ट्रंक जो है वो इरेक्ट रहे। दूसरा ये है कि अगर weight of the body is transferred on one leg and hip abductors are inefficient, अगर वो इनएफिशिएंट है तो pelvis is inclined laterally but towards the unsupported side by the force of gravity. तो देखो ना, दो फोर्सेज हैं, एक तो चाहे अगर ये एक टांग पे खड़ा हुआ है, ठीक है, वन साइड पे है, ले ये ये जो दूसरी लेग है इधर से फोर्स ऑफ ग्रेविटी तो है ना, इधर से ये फोर्स ऑफ ग्रेविटी है और इधर से एबडक्टर्स की फोर्स है, तो एबडक्टर्स की फोर्स अच्छी खासी है तो इस साइड पे होगा, लेकिन अगर एबडक्टर्स की फोर्स कम हो जाएगी तो फिर पेल्विस कहाँ पे ड्रॉप करना स्टार्ट हो जाएगी, ग्रेविटी की फोर्स जो है वो डोमिनेट हो जाएगी और पेल्विस जो है वो इस साइड पे आ जाएगा, तो ये lateral pelvic tilt आ जाता है। बाकी rotation of the pelvic tilt है, रोटेशन भी बहुत ही आसान है कि पेल्विस जो है वो रोटेट भी होता है। अब इसमें क्या होगा कि anterior superior iliac spine forward जा रहा है, ठीक है, thrust forward, and this rotation is associated with the separation of the legs. किस डायरेक्शन में, in the antero posterior direction, ठीक है। When legs are, when both legs are move, जब दोनों टांगे मूव, और जैसे जब हम वॉक कर रहे होते हैं, नॉर्मल वॉकिंग भी कर रहे होते हैं, तो जिस तरह से मतलब एक टांग आगे आगे जाएगी फिर दूसरी आगे जाएगी, तो पेल्विस की जो है वो रोटेशन भी होती है। तो जो एंटीरियर सुपीरियर आइलिक स्पाइन है, जो एक इस साइड की है पहले वो फॉरवर्ड मूव करेगी, फिर दूसरी इस तरह से मूव करेगी, तो रोटेशन ऑफ द पेल्विस भी हो जाती होती है, ठीक है। अगर आपको कुछ ना समझ में आए हो तो फिर आप पूछ सकते हैं।